हाई अप्रिबन वेलकम तो अनकाडमी यूजी सी नेट वेरी गूड इवनिंग तू अलो फ्यू स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल अनकाडमी यूजी सी नेट पर फटावट से लाइव आज जाए क्योंकि आज की क्लास का टॉपिक बहुत इंट्रस्टिंग है व जल तक की क्लास में हमने पढ़ा था वेबर का इंडस्ट्रिय लोकेशन मॉडल आई थिंक आप सभी को वह क्लियर है उससे रिलेटेड अगर कोई डाउट है तो आप मुसे चैट बाक्स में डाउट पूच सकते हैं जो भी आपको कल से रिलेटेड समझ में नहीं आया था औ वो मॉडल था इंडस्ट्रियल लेंड यूज का कि अगर किसी को कोई बिजनस करना है या इंडस्ट्री में मेजर बेनेफिट्स लेने हैं तो कैसे होना चाहिए कहां पर इंडस्ट्री सेट अप होनी चाहिए डिस्टेंस कितना होना चाहिए मार्केट के साथ में रॉ माटि 1826 के अंदर सबसे पहले अपनी थियोरी दी थी, थियोरी बहुत सिंपल है, शॉट इन स्वीट है, यह सिर्फ यह बात कहते हैं कि अगर एग्रिकल्चर के अंदर मेजर बैनिफिट्स लेने हैं, तो जरूरी यह है कि हम उनकी लोकेशन को तै करें, राइट, तो चलिए, विद यह किताब लिखी थी, जिसका नाम था, डेर, आईसोलेरेट स्टेट, मतलब आईसोलेटेट स्टेट, एक इकरत राज्ये की इनोंने अवधारना दी थी, अब क्या है एक इकरत राज्ये, समझेंगे उस चीज़ को, यह एक कॉंसेप्ट है, एकनॉमिक रेंट का, जो बात क मुझे कि आप रहते हैं राजिस्तान के जोधपूर में, ठीक है, और आपको मन हो गया कि क्यूं ना मैं यहां पर नारियलपानी का व्यापार करूँ, लेकिन राजिस्तान का जो जोधपूर जगह है, नारियलपानी का उतपादन वहाँ पर नहीं हो सकता है, तो इस वज़ पानी खरीद आ तो उसकी costing मान लीजे कि उनके 10 रुपे की आती है लेकिन costing उसकी 10 रुपे थी लेकिन केरला से राजस्तान तक उस नारियल पानी के आने में उसकी transportation cost इतनी हो जाती है कि वह राजस्तान के दस रुपए या बीस रुपए थी राजस्तान में वो मार्केट प्राइस प्रचास रुपए या साथ रुपए थी इतना जो जम पाया वो किसके पीछा आया ट्रांस्पोटेशन के पीछे तो इसी को हम यहां बोल सकते हैं कि यह जो concept है यह एक इकनॉमिक रेंट का concept है इसको वांत्यूने ने अपने लोकेशन इंडस्ट्री लोकेशन मॉडल के अंदर समझाने की भी कोशिश करी थी जैसे जैसे आप डिस्टेंस करते जाएंगे वैसे वैसे कैसे कैसे चेंजे आते जाएंगे यह वांत्यूनें अपनी थियोरी में बताने की कोशिश करते हैं तो अगर इनकी थियोरी को हम ब्रीफली लें तो इन्होंने अग्रिकल्चर लैंड यूज मॉडल दिया था 1826 में मैं चाहूंगी कि आप सभी लोग एक बार इसको हाइलाइट कर लिजे कि इन 1826 यहां पर इससे ट्रांसलेट किया जाता इंग्लिश लैंग्वेज में और फिर उसके बाद में मॉडल अपनी पॉपिलर्टी लेता है अब तक के हिस्ट्री में दोस्तों बहुत सारे से ग्रंथ हुए हैं जो बहुत पहले आ चुके थे इसलिए वो इतने पॉपिलर नहीं हो पाई फॉर इग्जामपल कॉंटिनेंटल ड्रिफ्ट 1912 में आ गई थी किताब लेकिन उसको उन्होंने ट्रांसलेट 1915 में किया उसके पास उसको पॉपिलर्टी मिले तो सेम इसलिए हम इसको इतना इंपोर्टेंटली इसलिए पढ़ डैसे वेरी गृवसिघ लींग अ कि है में एक बज्चे वाली क्लास क्यों नहीं कि एक वाली क्लास ही अभी हो रही है ंपांसवजे का मने नो Teresa का या इंसलिए पांसबजे काई टेसाइड के फिलिए कल लाई कि घुगी होगी पहरे वह इसमारी ट्यास पर थाइनी वंतिलेंस model of agriculture use is called the concept of locational rent मतलब जिस जगे पे आप बैठे हैं जिस जगे पे आप काम कर रहे हैं उसके rent की बात करता है यह basically लिया गया था agriculture field in Germany जर्मनी के एक गाउं के उपर या जर्मनी के एक जिसको अपन कहें कि एक खेट के उपर यह आधरित है in this model he assumed that a city is located centrally within an isolated state and the state is self-sufficient of agricultural good and has no external trade आप imagine कीजिए कि यहाँ पर एक शहर है बीच का शहर है वो शहर जिसे हम नाम देंगे isolated state का इस isolated state के चारो तरफ वो सारी चीजे हैं जो as a human being required है तो इसका किसी भी बाहर के साथ में कोई relation नहीं है have no external trade बाहर का कोई नहीं है सिर्फ अंदर ही अंदर लोगों के पास में हर तरह की capacity है और वो क्या कर रहे है उस central city तक अपने goods को पहुँचाने की कोशिश कर रहे है simple सी चीज है समझ में आ गया कलपना करी गई थी का isolated state की तो isolated state कौन है एक central state मान लिएजे की पुरानी दिल्ली पुरानी दिल्ली आज के टाइट में एक central state है यानि की वो एक isolated state है वो produce कुछ नहीं कर रहा है बट उसके पास में मिल रहा सब कुछ है उसके चारो तरफ की कुछ जगे ऐसी है जो उस तक अपने सामान को पहुँचा रही है तो अब इन्होंने क्या बोला कि isolated state की तो आपने कलपना कर ली इसको हम शामिल नहीं करेंगे ओके दिखने ही रहा है वेट अ मिनेट अभी दिख रहा है क्लियर है अब देखते हैं ठीक है यह अलसो एकस्पेंगे अच्छी आफ अग्रीकल्चर करॉप बेस्ट अब प्रॉफित मेकिंग क्यम्स पर्वाथे produced near the city as it would save the transportation cost by carrying less distance to the city. Purshable crops such as vegetable, milk product will also be produced near the city. Lightweight and durable agriculture goods such as rite, wheat etc. will be grown far away from the city. So, कहने का मतलब एक कलपना करी गई थी एक city की जिस city में माल लीजे की माल लीजे की मैंने यहाँ पर आपको एक जगे बताई ठीक है यह एक place है इस place को मैंने नाम दे दिया central city ठीक है इस central city के चारो तरफ कौन होना चाहिए तो उन्होंने यह बोला कि क्योंकि यह central city है central city का मतलब यह है कि यहाँ की population बहुत जादा होगी simple सी चीज है population जहाँ जादा होगी वहाँ पे चीजों के demand बढ़ेगी demand बढ़ेगी तो goods को लाने ले जाने का क्या बढ़ेगा transportation बढ़ेगा simple सी चीज है जहां लोग रहेंगे वहाँ पे chain अपने आप बंडवलप हो जाएगी तो अब अब Central City में क्योंकि लोग रह रहे हैं इसका मतलब यह कुछ produce नहीं कर रही है यह Central City dependent है अपने आजपास की जगे पर जैसे कि इसके बिलकुल पास की एक जगे है फिर उससे थोड़ी दूरी पर एक जगे फिर उससे थोड़ी दूरी पर एक जगे तो यह Central City क्या है depend कर रही है अब depend करने जैसा क्या है Central City के अंदर रहने वाले लोग या आप अपनी कल्पना कीजे जब आप सुबह उठने से लेके रात को सोने तक आपको किन-किन चीजों की जरूरत पढ़ती है For example, अगर आप चाय पीते हैं आपको दूद की जरूरत पढ़ती होगी खाना खाते हैं तो vegetables की जरूरत पढ़ती होगी ठीक है और साथी साथ rice की भी जरूरत पढ़ती होगी कपड़ों की जरूरत पढ़ती होगी transportation के लिए fuel की जरूरत पढ़ती होगी पढ़ने के लिए किताबों की ज़रूरत पढ़ती होगी मतलब multiple resources की हमें ज़रूरत रहती है अब क्योंकि यह Central City है OneTunin अपने model में कहते हैं कि यहाँ पर कोई external trade नहीं हो रहा है Central City के आसपास यहाँ पर सब कुछ वही है जो Central City को मिलने Central City को दिया जाएगा तो इसमें यह कहते हैं कि कैसे farmer की बचत करी जाए ठीक है अब farmer की बचत यू करी जाए कि आप दो situation को यहाँ पर imagine कीजे एक है situation A and second is situation B The first situation is saying कि मैं यहाँ रह रही हूँ मान लिजे कि यहाँ पर आपका घर है आपके घर के चारों तरफ खेद बने हुए हैं गिहूं के ठीक है उस गेवूं के खेद के थोड़ी सी दूरी पर आपके बने हुए हैं चारागा ठीक है जहाँ पर पशु आते हैं और चरते हैं उसके थोड़ी दूरी पर आपके यहांपे बने हुए हैं फलो के खेत, और बिल्कु दूरी के ऊपर डेरी की दुखाने हैं और फलो की वर सबजियों की दुखाने हैं, ठीक है, तो आप मुझे बताईए कि देली यूज़ेज में आपको गेहूं, चावल, डेली लेकिन जो सबसे दूर हमने बनाया है अभी कि जैसे मिल्क प्रडेक्शन वाला हो गया या वेजिटेबल्स की खेती हो गई यह सब बिल्कुल लास्ट में हो रहा है तो आप सोचिए कि रोज इस जगे से शहर तक इन चीजों को जो जल्दी खराब होने वाली है और जिनकी डेली बेसिस पे दिमांड होती है उनको लाना कमपेरिटिवली थोड़ा सा कॉस्टिंग जादा होती और इसमें चीजों के खराब होने का भी डर जादा रहता है तो हम क्या कहेंगे कि देखो चाहे राइस और जो वीट का प्रडिक्शन है इसको आप ले जाओ मिल्क की जगे और मिल्क को लेओ बिल्कुल सेंट्रल सिटी के पास में क्योंकि ये बिल्कुल पास में पढ़ता है ठीक है इतना समझ में आ गया इसी बेस को 1-2-9 एक प्राक कि सेंट्रल सिटी से थोड़े दूर जाने पर लाइफ स्टॉक फार्मिंग हो सकती है उससे थोड़ा दूर अगर अपन जाते हैं तो ऐसी चीजें जो ट्रांस्पोर्टेशन में कंपरेटिवली हलकी है और जल्दी खराब होने वाली नहीं है उन्हें हम ले सकते हैं जैसे गेंग की खेती हो गई या चावल की खेती हो गई ट्रांस्पोर्टेशन पी उनका कम है और वो दूरी दूरी भी है और डिस्टेंस भी जादा है लेकिन रोज-रोज की ज़रुवत नहीं है तो यही आपकी एग्रिकल्चर लैंड प्लानिंग है कि आप अब लोगों के पास में बताऊंगी कि अहम जनरली वैसे तो हम लोग टाइपस ऑफ एग्रिकल्चर पढ़ते हैं लेकिन यहां पर हम बात करेंगे कि वांतिनन अपना मॉडल तो दिया क्या सिर्फ उन्होंने एक ही चीज यह देखी कि ट्रांस्पोर्टेशन कॉस्ट कम होन देखा कि कैसे-कैसी क्रॉप सिंग को यहां पर होना चाहिए तो उसके लिए उन्होंने अलग अपने टर्म्स दिये थे Like Crop Productivity Crop Intensity Extensive Farming Mixed For Cropping Hinterland and Isolated state यह आपको छे टर्म्स जो है वह याद रखने है सबसे पहला टर्म्स आता है Crop Productivity जिसे हम कहते हैं CP So the formula of CP is production value upon input cost For example, किसी भी चीज की आप crop productivity कैसे निकालेंगे मानिए कि आपका इच्छा हुई कि आपने 100 बीगा जमीन खरीदी और आपने उसमें कोई खेती करने का प्लान किया अब आप समाज कल्यान के लिए तो खेती करेंगे नहीं आप ये देखेंगे कि मुझे भी कुछ profit होना चाहिए तो जितना आप ऐसा लगाओगे और आप उसको कितने दावों में बेचोगे कि आपको एक अच्छा benefit हो जाए वही आपकी crop productivity है crop productivity का मतलब हम ये बोल सकते हैं आपके पास में एक hectare जमीन थे ठीक है उस एक hectare जमीन पर आपने गेहु लगा दिये ठीक है और आपने मान लीजे कि वह जो गेहु आपने लगाया तो आपने सोचा कि मेरा एक hectare पर मेरी जो लागत आई है वह दस रुपे की आई है एक हेक्टेर में मैं उसको 100 रूपे बेचो आपकी लागत कितनी आ रहे है 10 आपकी लागत आ रहे है तो आपको इसमे कृट पर्डिक्टिविटी कैसा है प्रडेक्शन वैल्यू आपने अपने प्रडेक्शन वैल्यू रगदी 100 पर स्क्वायर पर स्क्वायर उसका input cost कितना आ रहा है 10 आ रहा है तो अब आपको 100 अगर आप 10 करोगे तो आपका 10 अपने आप से प्रती hectare आपकी क्या आजाएगी crop productivity आजाएगी अब हम crop productivity को compare कैसे करें compare in the sense आपके खेत में दो खेत थे मालीजे एक में आपने wheat लगा दिया दूसरे में आपने chili की cultivation किया मिर्च का cultivation किया अब उसमें आप क्या करेंगे same one hectare में आपने गियूं लगाया था same second hectare में आप क्या लगा रहे हैं आप मिडशी लगा रहे हैं ठीक है तो आपने क्या किया है on one hectare of land the same land when we grow chillies it cost 12 to grow chillies by 200 rupees ठीक है देन दप्रडेक्टिविटी ओफ दी चिली स्कम्स टू तो एक तरह हमारे पास में जो प्रडेक्टिविटी आ रही है वो 16.67 तो यही चीजों को देख करके किसान हमेशा फसल लगाता है एक किसान है जो कई टाइम से गेंव लगाया जा रहे है हलांकि उसका खेट बहुत किसान है वह अपने खेट के अंदर बींस लगा रहा है फल लगा रहा है हलांकि उसका खेट छोटा है लेकिन उसकी कॉस्टिंग इतनी हाई है कि उसका जो सीपी है क्रॉप प्रडेक्टिविटी यह कंपेटिवली जाधा चली जाती है तो इससे अपन कहते हैं फसल उत्वा next is crop intensity crop intensity का मतलब यह होता है simple सा ndam है कि जब कभी भी हम एक field हमारे पास में होता है 1 साल के अंदर जब हम दो से ज्यादा फसले लगाते हैं तो उसे हम गहन गहती कहते हैं यह फसल की गहनता कहते हैं इसके लिए हम इस करते हैं ताकि कम जगे के उपर हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट ले पाएं फॉर एक्जांपल मां लीजे कि आपके पास में वन हेक्टेर जमीन थी इस वन हेक्टेर जमीन पे आप सालों से सिर्फ गेहू लगाते हुए आ रहे थे आपकी किसी दोस्त ने आपको सला मानी और गेहू को रख दिया आपने ओनली 25% पर ठीक है उसके बाद में आपने क्या किया 25% पे आपने लगा दिये हैं बीन्स अधा 25% पे आपने लगा दिये हैं मेंस और 25% में लगा दिये कोई और फशा थीक है अब होगा यह कि गेहू का जो प्रडिक्तिविटी थी वो में आ जाएगा इसलिए आपने देखा होगा ना कि कुछ कितान बहुत सारी फसले एक साथ लगाते हैं क्योंकि उन्हें एक में नुकसान होता तो दूसरे में उनको डबल फायदा भी हो जाता क्योंकि कुछी से महंगी बिकती है आज केले जिस भाव में कीवी नहीं मिलता है म अगे कुछी की कुछी कि दीटेजिगे केली की क्रॉप परला इंटेंון जिसमें हम दो से जादा फसले एकी वर्ष में एक ही पर लगाते हैं और उनका प्रेयाग करते हैं आस्ट नेक्सक्राजर मिंग और एक साल में क् Size कम फसले लगाई जाती है और बहुत ही बड़ी जगेगी उन जगे पे जहां पर पॉपुलेशन कंपेटिवली कम है और मार्केटिंग जादा है लाइक प्रेरीज ऑफ अमेरिका अमेरिक कैनडा की जो प्रेरीज है वहां पर आपको जैसे एक ही टाइम पर गेव और चने की फसल को लगा देना चलिए तो यह तो हमने आप से यहां पर बात करी है इंपोर्टेंट फसल के बारे में अब हम डिसकस करने वाले हैं कि 1-9 ने अपनी मॉडल में क्योंकि आपके सामने बार-बार में यह टम्स जरूर आने वाले हैं तो 1-9 ने अपने मॉडल के अंदर जो आइसूलेटर इस्टेड था वो किसकी कल्पना करी थी और किस टाइब की खेती को इन्होंने बैस्ट बताया था आइसूलेटर इस्टेड के पास में तो देखिए, isolated state जो होता है, वहाँ पे खेती नहीं होती है, which is completely flat reason, वह पूरी तरह से समतल होता है, वहाँ का climate अच्छा है, वहाँ की मिट्टी बहुत अच्छी है, वहाँ पे कोई नदी नहीं है, वहाँ पे कोई पहाड नहीं है, और वो जो isolated state है, वो अपने आप में क्या ह है, वो व्यापार नहीं करता है, आसपात से, नाम संद्राय हो isolated, isolated का मतलब होता है, एक इकरित, मतलब अपने आप में रहने वाला, उसको मतलब नहीं है किसी दूसरे से, तो एक isolated state कल्पना कीजिए, पहले तो जो चार बाते हैं लिखी हुई है, मुझे लगता है कि ये हो सकता है, लेकिन, equal climate किसी जगे का होना थोड़ा सा अलग है, नदिया पाहड नहीं होना, और खाते उत्पादक्ता में आत्म निर्वर होना, आप खाते उत्पादक्ता में आत्म निर्वर एक सेक्टर में हो सकते हो, दो में हो सकते हो, जरूरी तो नहीं है कि हर चीज में पात में निर्वर हो आपको कुछ चीज़ इंपोर्ट भी करनी होती है कुछ चीज़ एक्सपोर्ट भी करनी होती है तो पर ठीक है यह उनकी कल्पना है तो हम उनकी कल्पना के अधार पर ही इसको समझने का प्रयास करेंगे So तो अब हम एक बात ही देख लेते हैं कि 1-2-9 के model की जो basic assumptions है वो क्या थे isolated state आपने समझ लिया the following है अभी basic assumption in the 1-2-9 model the first is isolated state उन्होंने बना दिया जो अपने आप में independent state है isolated state is comprised of one market which is central city isolated state है उसके beach में एक central city है and the market is surrounded by flat agricultural land imagine करते चलिए एक खाली जगे को imagine कीजे बहुत बड़ी जगे है which is isolated state जिसके चारो तरफ कोई नहीं है उस state के बिल्कुल बीच में एक कल्पना कीजी एक market area की जिसको हम कहेंगे central city उस central city क्या है चारो तरफ से market से घिरी हुई है अब जो market है अब क्या market production करता है नहीं market तो एक तरह से seller का काम करता है दुकानदार बनाता थोड़ी यह चीज़ को दुकानदार तो चीज़ों को सिर्फ बेचने का काम करता है तो वहीं जो market है इसका मतलब market में कोई चीज बन नहीं रही है इसका मतलब market को मिलने वाला जो goods है वो भी अपने आसपास के इलाकों से ही आ रहा है वो कहीं और से export इंपोर्ट नहीं हो रहा है ठीक है तो जो खेत है वो अपना सामान market में बेच रहे है और market वाले उनहीं से अपना सामान खरीद रहे है मतलब एक तरह से उनका exchange चल रहा है farmers are settled in the hinterland who wish to maximize the profit farmers जो है वो कहां रहते हैं उसी बीतरी इलाके में रहते हैं और वो यह चाहते हैं कि market के साथ में हमारा connection बना रहे और हमारे जो profits है वो भी बढ़ते रहे या profits हमारे maintain रहे there is only one mode of transport and the horse wagon is used यह कपकी बात हो रही है guys 1826 that means आज के 200 साल पहले आज हम कह सकते हैं कि ship भी है flights भी है train भी है plane भी है बट 200 साल पहले उन्होंने बताया था कि सिर्फ और सिर्फ भीतरी इलाकों में घोड़े गाड़ी का प्रयोग होता था और यह बिल्कुल genuine है उस वक्तों कलता नहीं कर सकते थे कि bullet train से भी व्यापार होगा के कभी so उनकी नजर में वो ठीक थे अब क्यूंकि नदी नहीं थी तो transportation waterways तो कोई होई नहीं सकता था airlines farmer को लेने के लिए होगी नहीं कभी इस वज़े से उन्होंने घोड़ा-गाड़ी का प्रयोग बताया क्यूंकि surface reason flat था अगर ठीक है क्यूंकि surface reason flat था इस वज़े से उन्होंने ये बोला there is only one mode of transport and the hot wagon is used the market is not accessible by waterway and there is no road transportation cost is directly proportional to the distance and weight of the material same line weber sir ने भी कल बोली थी कल की class में अगर आपने पढ़ा हो तो same line weber sir ने भी बोली थी कि transportation जो cost होती है is always proportional directly proportional to the distance and the weight of the material is it clear ये आपके वांत्युरेन की मूल धारनाई थी मैं एक ब्रीफ कर देती हूं आपको एक land है जो completely isolated है जिसके पास में सारी favorable conditions है and वो किसी पर भी depend नहीं है उस land के बिल्कुल बीच में एक जगे है जहां पर लोग रहते हैं which is central city central city is surrounded by the market market में जो goods आते हैं वो receive किये जाते हैं market के चारो तरफ फैले हुई खेतों से खेत market को अपना माल देते हैं market खेतों से अपना माल लेता है transportation के लिए सिर्फ और सिर्फ गोड़ा-गाड़ी का प्रयोग यहां पर होता है जितनी ज़ादा दूरी होगी जितना ज़ादा वजन होगा जब transportation है वो भी उतना ज़ादा ही बढ़ता जाएगा ठीक है इतनी बात इन्होंने आपे कर ली उस time के according बहुत अच्छा बोल भी दिया था अब उनकी जो theory थी न वो basically दो principles के उपर चलती थी पहला principle क्या था वई interesting है पहला principle काफी the first principle is crop intensity decrease with increasing the distance from the market अगर आप market के बिल्कुल पास में आपका खेत है तो आपकी crop intensity high होगी लेकिन markets अगर आप दूर जाकर के अपने crop को लगा रहे हैं तो उसकी intensity competitively कम हो जाएगी productivity competitively decrease हो जाएगी अगर आप markets अपना distance को कम करोगे तो हट बढ़ा होगे तो agriculture land use pattern change with the distance increase from the market तो जैसे इसका मतलब यह है कि market से जितना जूर जाते जाओगे agriculture pattern agriculture pattern change हो जाएगा साथ सी साथ आपका जो crop की productivity है वो decrease हो जाएगी crop की intensity intensity decrease हो जाएगी तो productivity intensity and pattern तीनों change हो जाएगे जैसे जैसे मार्केट से दूर जाते आप जाएगे तो यह थे इनके दो सिद्दान इन सिद्दान्तों को याद रखना है अब सीदे सीदे तूब दो आपके सामने आ चुके हैं एक आगया है crop intensity and productivity decrease हो रही है दूसरा आगया है land use pattern भी change हो रहे है अब simple सा सवाल फिर से एक बनता है कि कैसे crop intensity and productivity decrease होती है जैसे मार्केट से distance हम बढ़ा लेते हैं देखिए इसके लिए आपको समझना पड़ेगा locational rent concept कैसे दो सिद्दान्तों और बुनियादी मानेताओं को उप्योग करते हुए वांत्यूने ने इस्ट तम हुमी उप्योग pattern देने की कोशिश करी जो कोशिश करता है कि किसान के लाब को या किसानों की productivity को बढ़ा दे क्योंकि उन मेरी जो क्रॉप है उससे मुझे maximum profit मिले उसके लिए उन्होंने क्या दिया था वांत्यूने एक formula दिया था जो की locational rent की बात करता है मतलब आर्थिक जो किराया है उसकी बात करता है तो is L is equal to Y P minus A minus KM अब यह क्या है formula तो हमने यहापे लिग दिया है but what is this L क्या है L is the total rent over net profit म मैंने कोई चीज 100 रुपे में खरीदी और मैं अगर उस चीज को 200 रुपे में बेचती हूं तो मेरा जो net profit होगा वो 100 आएगा ठीक है अब इतना मैंने खरीदा फिर मैंने उसको 200 में बेचा इसके पीछे का मेरा reason क्या था reason था मेरा profit मैंने profit के लिए तो किया यह अब generally कोई काम कोई करता है जितनी भी आप दुकाने देख लिए इंडस्ट्री देख लिए वो इस L के लिए होती है मतलब इस profit के लिए होती है कि ultimately हमारे पास में कितना बचा जनरली आप कभी दुकान पर कोई सामान करीदने जाते हैं तो bargain कराते हम कई बार bargain कराते हैं तो कैता है रह इतने में देदो तो गोलता है इतने में तो हमारे नी पड़ा फिर हमारे क्या benefit होगा हम भी यहां दो पैसे कमाने के लिए बैठ हैं कुछ permanent line होती है दुकान दार होगे तो L का मतलब हो गया net profit अब हमें हमेशा से ही यही जानने की कोशिश होती है तो कैसे जानेंगे तो उस के लिए P क्या है P is market value कि आपने कोई product लगाया उस product की market value इतनी है A क्या है A is per unit cost of cropping and K is the distance from market to agriculture field and M is per ton transportation cost तो इसको आप कुछ ऐसे समझे कि Y का मतलब हो गया कि crop intensity और productivity आपको देखनी थी जैसे मान लीजे कि मैंने एक किताब लिखी है इन केस किताब लिखी है उस किताब को लिखने की जो मैंने उसकी market value बताई है उस किताब की वो मैंने 500 बताई है इनीशली मेरी 200 किताबे बन करके आई है ठीक है तो 200 किताबे मेरी बन गई 200 किताबे बनने के बाद में मुझे बताना है P market value कि मेरे जो product है जो मैंने किताब लिखी हो उसकी market value क्या है तो मेरी नजर में मेरी किताब की market value 500 रुपए है ठीक है अब मुझे ये भी पता लगाना होगा कि मेरी उसमें कितनी costing आई है तो A is per unit cost of cropping तो मेरी एक किताब की cost मैंने market value के according तो 500 बताई है लेकिन मेरी जो उसमें costing आई है वो 150 rupees आई है in case ठीक है 150 rupees इसमें आगी है अब मुझे आगे चलके क्या करना पड़ेगा कि through transportation जो हुआ आपने जब अपने घरों बें मंगवाया तो उसमें कितना पैसा लगा तो ऐसे हम हर चीज को totally पता लगा पाते हैं तो यही आपका एक formula है जिसमें आप देख सकते हैं कि locational rent का पता या इसमें हमारा जो benefit है वो कैसे आ सकता है अब इसके लिए आपके साथ में जो सवाल यहां बन सकता है वो यह कि L की क्या value है Y क्या होता है P A K M क्या क्या है तो इसको हम क्या करेंगे हमेशा distance जो market का है वो और पर जो transportation cost उसको हमेशा mix किया जाएगा right समझ में आ गया कोई doubt है तो पूछ लीजे 10 मिनिट के अंदर theory खतम करनी है अब अपने को तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसकी intensity theory पहला एक सिद्दान्थ मैंने आपको बताया था ना कि market से जैसे जैसे दूर जाएंगे productivity and intensity decrease होगी तो क्यों होगी due to rise in transportation cost intensive cultivation is most suitable near the central city intensive का मतलब होता है भारी प्रोडेक्ट या वो प्रोडेक्ट जिनका cultivation competitively जादा हुआ है तो वो भारी है भारी अगर market के पास होगे तो transportation cost कम होगी किसान को फायदा होगा वहीं आप जैसे जैसे उन भारी उद्योगों को दूर चलाते जाओगे तो आप खुद बखुद उनकी जो intensity है उनको आप कम कर दोगे क्योंकि आपके transportation cost जादा आ रही है therefore the intensity the city of the production of a particular crop decline with distance from the market आप इसको इस तरह से देखिए यह दिख रहा होगा आपको crop intensity model of 1th union first of all here is your market right और market से ले करके यहां तक यह आप देख पा रहे हैं क्या है यह distance है ठीक है अब माल लीजे कि आपने कोई फसल है वो आपने यहां लगा दी बि intensive culture आपने आपे कर दिया तो क्यूंकि आपका intensive था आपकी product बहुत जादा थे तो आपको जोर नहीं आया क्यूंकि आप market के करीब थे आपने product को बनाया और उसको बेजती है और profit आपने ले लिया लेकिन जैसे जैसे आप दूर जाते जाएंगे you realize कि product तो है बड़ transportation नहीं है अगर मुझे proper transportation नहीं मिला तो मेरी crop तो यहां खराब हो जाएगी खराब हो जाएगी तो मुझे benefit नहीं मिल पाएगा तो वो क्या करेगा धीरे धीरे intensive cultivation खतम हो जाएगा और वो अपना रूप ले लेगा extensive cultivation का जो बहुत bulk में बनता है लेकिन थोड़ा सा हलका होता है location rent of intensive cultivation तो अब आपको यह point समझ में आ गया होगा कि क्यों crop के intensity and productivity decrease होती है market से दूर जा करके अगर आप एक location wise barrier बना रहे हैं या आपको location rent का concept आपको लगना है तो दूसरी आती है crop theory, crop theory क्या होती है there will be a variation in the land use with distance and the factor responsible for the variation in the land use pattern are market price to a particular crop, transportation cost, production cost and yield per unit of land the crop theory of one-thune-end can be understood by taking the following two cases तो आप इसको समझे कि one-thune-end की crop theory क्या कहती है सबसे पहले जो theory कहती है वो ये कि when two crops P and Q, the name of the crops are P and Q, have the same production cost, yields per but having different transportation cost and market prices दोनों को लगाने में ही मान लीजे कि आपके 1000 रुपए खर्च होते हैं, दोनों का खर्चा था 1000 रुपए लेकिन जब ये product लगा फिर आपने बोला कि चलो ठीक है अब market में जाके इनको sell करते हैं तो दोनों की जो transportation cost थी न उसके अंदर change आ गया दोनों की market price में change आ गया ऐसा हो सकता है माल लीजे कि आपने 1000 रुपे के टमाटर लगाए 1000 रुपे की आपने आलू लगाए टमाटर की जो आप टमाटर की जो आप देखेंगे न transportation cost वो थोड़ी high होगी इसलिए होगी क्योंकि टमाटर जल्दी खराब होने वाली फसल है टमाटर की जो rate होगी वो भी high होगी क्योंकि जल्दी खराब होने वाली फसल है अगर बहुत ज़़़़ टमाटर का prediction हो जाएगा तो वो बहुत लो भी चला जाएगा क्योंकि बहुत जल्दी खराब होने वाली फसल है लेकिन अगर बहुत आलू की देखे जाए तो इसकी rate हमेशा एक similar चलेगी इसको आप store भी कर सकते हो दोनों की rate सेम थी लेकिन market value और transportation cost में difference आ गया अब देखे अब मैं बोलती हूँ कि इस P P का मतलब आप consider कर लिजे potato is costal line to transport and has a higher market price on on price then crop P will be grown closer to the market than Q due to the high transportation cost of P the location rent of P decrease more rapidly this is the case 1 यह इस diagram से आप इसको समझे जो आपको pink color में दिख रहा है intensive है जो आपको pink color में दिख रहा है यह intensive है और जो आपको green color में दिख रहा है यह extensive है market है, market से distance है अब मां लीजे कि यह तो है P का कर्व P की market value क्या थी? बहुत ज़ादा थी, rate उसकी बहुत ज़ादा थी इस वज़े से वो market के comparatively near था क्यों? क्योंकि उसकी value बहुत ज़ादा थी तो वो near था यह वाली जो है, Q वाली जो crop है उसकी value comparatively कम थी लेकिन वो दूर था और वो लंबा चलने वाला था तो जो market price जो है P की वो है यहाँ पे और market price जो Q है वो है यहाँ पे comparatively high market price किसका होगा? Q का कर्व comparatively high होगा? क्यों? क्योंकि इन्हें जल्दी नहीं है इनका market से अच्छा कासा distance भी रहा है ठीक है? अब इसी scenario में जब हम case 2 को देखें एक case में तो हमने देखा कि P और Q की value सेम थी उनका जो costing थी वो सेम थी बट values डिफरेंस थी यहाँ पे क्या होता है कि X और Y दोनों का prediction सेम है transportation cost जो है वो भी सेम है लेकिन market price में difference है ठीक है? अब ऐसा क्यों हो रहा है? सब कुछ सेम है बट market price में difference आ रहा है If X has a higher yields and lower market price than Y it will be grown closer to the market than Y माल लीजे कि यहाँ पर एक crop है X crop है और इधर है एक crop Y इनके बीच में distance यहाँ पर आ जाएगा इसलिए आ जाएगा क्योंकि X crop जो है साफ लिखा है X crop क्या है? High yields and lower market price than Y इसकी क्या है? production बहुत जादा है लेकिन market price lower है like a potato potato का prediction बहुत जादा होता लेकिन market price उसकी कम रहती है it will be grown closer to the market than Y वो हमेशा market के closer में रहेगा क्योंकि उसकी demand generally आती रहेगी तो ये उनकी crop theory की basically दो important बातें थी यहाँ पर ठीक है? I hope आपको समझ में आ गया होगा अब देखें मैं आपको बता दू कि 1-2-9 ने अपनी जो line बताई थी इस ते जो सवाल बनता है कई बार वो ये बोलते हैं कि Central City से Central City जो isolated state की कलपना करी गई है Central City से कितनी दूरी पर कौन कौन है? मतलब की 5th नंबर पर कौन है 6 पर कौन है या 1 नंबर पर कौन है तो कई बार जो learner's mistake करते हैं वो 1st नंबर पर रखते है Central City को या market को guys ऐसा नहीं होता है market एक अपने आप में individual है यह जो आप black hole देख रहे हो ना यह individual है सबसे पहला जो zone आता है वो vegetables का आता है क्यों? क्योंकि vegetables जल्दी खराब होती है जल्दी खराब होगी तो obvious ही बात है इनका ज़्यादा लंबा transportation नहीं हो पाएगा transportation जदा लंबा होगा तो productivity कम हो जाएगी तो इस वज़े से यह हमेशा याद रखना near the market होगी और number one पे होगी उसके बाद में आती है आपकी timber farming मतलब वो farming जिसमें competitively कम समय लगता है और उसका transportation easily किया जा सकता है इसके बाद में आती है vegetables and good फिर आती है low productivity food crops fifth number पर आता है three-fold system जिसमें land को तीन parts में divide किया जाता है जैसे one and half part cultivation के लिए रख दिया जाता है one and half part पे लकडियां जो जलाने की होती है firewoods रख दी जाती है और one and half part चारागा भूमी के लिए one and third part चारागा भूमी के लिए छोड़ दिया जाता है उसके बाद में जो six number का point आता है वो life stock के लिए आता है so ये आपका completely one-tunan का model था जो ये बात करता है land use zone 1 उसमें क्या आता है like vegetable, milk and fruit second number पे वनो और लकड़ी को उगाने के लिए उपयोग की जाने वाली भूमी third पे आता है वनस्पती तेल fourth पे आता है टिकाव फसल जिसे गेहूं, चावल, जो, मांस fifth number पर आता है त्री स्तरिय प्रणाली जिसमें, एक तिहाई चेत्र का उपयोग फसल उगाने के लिए एक तिहाई का उपयोग घास के मैदान के लिए और एक तिहाई को खाली छोड़ दिया जाता है और zone 6 में आता है पशुधन और पशुपालन पशुपालन करना एक अलग चीज है और पशुपालन मतलब सबसे last में क्योंकि अगर पशुओं को लेके जाए जाएगा बिल्कुल market के पास में तो वो बहुत जादा उनकी costing जो है वो बहुत जादा चली जाएगी तो सबसे last के अंदर पशुपालन और पशुधन किया जाता है पशुपालन को नंबर बन पे कोई भी मतले कराना वहाँ पशुओं से जुड़ी हुई जो फसले हैं सॉरी पशुओं से जुड़ी हुई जो प्रडिक्ट्स हैं वो मिलते हैं नंबर बन पे बट पशुद मिलते हैं सबसे last में ठीक है clear guys चलीए तो इससे आगे की जो कल बाते हैं वो हम करेंगे आगे ही क्लास में majority में आप लोगों को समझा दिया है I hope आपको ये समझ में आगया होगा अब मैं आप सिर्पूशने जा रही हूँ quick question जो आज की क्लास में ने करवाए है which of the following gave the concept of economic rent Ricardo, Vantunen, Alfred Weber and August Losh 10 second का time है guys आपके पास में within 10 second answer आपको दे देना है so the right answer is option number A Ricardo आर्थिक लगान की अवदाना किस ने दी थी economic rent location rent अलग है वही तो difference है location rent अलग है economic rent की अवदाना Ricardo ने दी थी very good option number A which of the following gave the concept of locational rent Ricardo, Vantunen, Alfred Weber and August Losh next which of the following gave the concept of least cost theory Ricardo, Vantunen, Alfred Weber and August Losh नियूंतम लागत सिद्धान्थ किस ने दिया ये कल की class का भी revision है सही जवाब है option number C that is Alfred Weber चली गए इसी answer इसके सामनी आ गया है कि maximization of theory किस ने दी थी तो वो August Losh ने दी थी कोई बात नहीं next one-tunen model क्या है एक agriculture model है industrial model है urban model है या फिर rural settlement है correct answer option number A this is the agricultural land use model thank you very much guys आचकी class के लिए तो out of 5 out of 5 जिसके हुए है अच्छा है score किया है आपने कल मिलते हैं आप से कल की class में हम पढ़ेंगे एक नए concept को तो कल की class में भी कल की class होगी हमारी दो बजे से जुड़ना मत भूलिएगा कल की class में मेरे साथ में और साथ ही साथ guys अगर आप an academy subscription लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं क्यूंकि मैं logical reasoning का नया batch लेकर आ रही हूँ 29 तारिक से मतलब कि upcoming Monday obviously Monday होगा upcoming Monday से शाम को 5 बजे होगा अगर आप subscription लेना चाहते हैं तो आज कल में अपना subscription लेकर आप 20% आफ ले सकते हैं और UGC 10 है मेरा referral code जो आपको 20% आफ देगा तो दोस्तों अभी logical reasoning का बैच आ रहा है और 29 तारिक से ही जोग्राफिका भी बैच आ रहा है morning में 10.30 AM पे तो ये दो बैच में आपके लिए एक दिन को ला रही है मतलब upcoming Monday से हमारी plus class स्टार्ट हो रही है तो आप अगर जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं UGC 10 referral code apply कर सकते हैं और 20% off आपको आज की class में आज कल आज और कल आज 25 उचुकी 25 और 26 को अगर आप subscription लेखते हैं तो आपको 20% off भी मिल जाता है ये आपके सामने है price list आप देख सकते हैं कि 20% off से आपको कैसे कैसे benefit होते हैं तेंक यू वेरी मच बिलकुल आज अप पे class है और 9 बजे ही अपनी class आज अप पे होने वाली है अगर आपको आची class related कोई भी doubt है तो आप easily comment करके मुझसे अपने doubts को पूछ सकते हैं ताकि मैं कल की class में आपके doubts को ले पाऊ तेंक यू बेरी मच आपके comments का मुझे इंतजार रहेगा मेरी class अगर आपको आच की अच्छी लगी है तो आप like कर सकते हैं share कर सकते हैं और इस class का PDF मिलेगा आपको टेलिग्राम पे टेलिग्राम पे जुड़ करके आप मेरे साथ में PDF भी ले सकते हैं सक्सेज NetJRF पे जा करके Thank you very much Have a great day, have a nice day Let's crack it guys